Welcome to the Prayagraj institute. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2023 के नोबेल पुरस्कार विजेताओं के बारे में और साथ में ASIAN GAMES के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, पहला प्रश्न यह है कि हाल ही में साइंटिस्ट कैटालिन कारिको और ड्रू विस्मैन को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इनको दिया जाएगा चिकित्सा के क्षेत्र में, ठीक, ऑप्शन ए। तो फिजियोलॉजी या MEDICINE 2023 का नोबेल पुरस्कार साइंटिस्ट कैटालिना कारिको और ड्रू विस्मैन को दिया गया है। ये सम्मान उन्हें न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधन से संबंधित उनकी खोजों के लिए प्रदान किया गया है और जिसने कोविड 19 के खिलाफ प्रभावी एमआरएनए टीकों के विकास को सक्षम किया है। अगला यह है कि हाल ही में साइंटिस्ट पियर अगोस्तिनी और फेरेंस क्लाउस और एनलियर को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इनको दिया जाएगा PHYSICS में। वैज्ञानिक पियर अगोस्तिनी, फेरेंस क्लाउस और एनलियर को PHYSICS के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 दिया जाएगा। तीनों को यह पुरस्कार एक्सपेरिमेंटल मेथड्स के लिए दिया गया है, जो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन डायनेमिक्स के अध्ययन के लिए प्रकाश के एंटोसेकेंड पल्सेस जनरेट करते हैं। तीनों वैज्ञानिकों को संयुक्त रूप से 8.3 करोड़ की राशि मिलेगी, या ये कह सकते हैं 11 मिलियन क्रोनर। हाल ही में किसे संयुक्त रूप से रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार में 2023 के नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो ये हैं मैंगो बेवेंदी, लुई ब्रूस और एलेक्सी एकिमोव। तो मोंगी बेवेंदी, लुइस ब्रूस और एलेक्सी एकिमोव को संयुक्त रूप से रसायन विज्ञान के लिए जो है रसायन विज्ञान के लिए नोबेल पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। तो 2023 का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार संयुक्त रूप से मोंगो बेवेंदी, लुई ब्रूस और एलेक्सी एकिमोव को दिया गया है। नोबेल समिति के मुताबिक तीनों के यह पुरस्कार क्वांटम क्वांटम डॉट्स की सिंथेसिस, संश्लेषण और खोज के लिए दिया गया है और तीनों को संयुक्त रूप से 11 मिलियन स्वीडिश क्रोना तकरीबन 8.3 करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि मिलेगी। साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से लेखक जॉन फॉसे को सम्मानित किया गया है। वह किस देश से संबंधित है ये पूछा जा रहा है, तो वह है नॉर्वे के। तो साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2023 नॉर्वेजियन लेखक जॉन फॉस या जॉन ओलाफ फॉस को उनके अभिनव नाटकों और गद्यों की रचना के लिए दिया गया है और साहित्य में नोबेल पुरस्कार स्वीडिश एकेडमी स्टॉकहोम स्वीडन द्वारा प्रदान किया जाता है। 2023 के लिए नोबेल पुरस्कार राशि स्वीडिश क्रोनर एसईके प्रतिपूर्ण नोबेल पुरस्कार के लिए 11 मिलियन निर्धारित की गई है। हाल ही में किसे वर्ष 2023 के इकोनॉमिक्स के नोबेल पुरस्कार हेतु नामांकित किया गया है? तो ये है क्लॉडिया गोल्डिन, जो कि यूएसए की है। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर क्लॉडिया गोल्डिन को वर्ष 2023 के इकोनॉमिक्स के नोबेल पुरस्कार से नामांकित किया गया है और प्रोफेसर क्लॉडिया गोल्डिन को महिलाओं के श्रम बाजार के परिणामों के बारे में हमारी समझ को बेहतर बनाने के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। वर्ष 1969 से अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जो है दिया जा रहा है और आर्थिक विज्ञान में सेवरिंग रिक्सबैंक पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में दिया जाता है। इसके साथ में अतिरिक्त इंफॉर्मेशन, क्लाउडिया गोल्डिन अर्थशास्त्र पुरस्कार में सम्मानित होने वाली ये तीसरी महिला है, ठीक, ये तीसरी महिला है जिनको जो है इकोनॉमिक्स के फील्ड में नोबेल पुरस्कार से नवाजा जा रहा है। इससे पहले जो दो महिलाएं हैं, 2009 में एलिनोर ऑस्ट्रॉम को मिला था, 2019 में एस्थर डुफ्लो को मिला था और इस साल मतलब कि 2023 में क्लाउडिया गोल्डिन को मिला है। तो 2023 पुरस्कार के अनुसार कुल तिरानवे लोगों को इकोनॉमिक्स आर्थिक आर्थिक विज्ञान के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया है और टोटल अब तक जो है 55 पुरस्कार दिए जा चुके हैं इकोनॉमिक्स के फील्ड में नोबेल पुरस्कार। किस महिला को शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये है नरगिस मोहम्मदी। नरगिस मोहम्मदी को शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। तो नरगिस मोहम्मदी ने मानवाधिकारों को बढ़ावा देने और ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ लड़ाई को लेकर नोबेल शांति पुरस्कार 2023 जीता है और इक्यावन साल के नरगिस अब भी ईरान की एवान जेल में, ध्यान दीजिएगा, ईरान की एवान जेल में कैद हैं और उन्हें 31 साल की जेल और एक सौ चौवन कोड़ों की सजा सुनाई गई है। अब तक जो है 19 महिलाओं को, अब तक जो है 19 महिलाओं को शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है, जिसमें से दो, दो महिलाएं जो है वो ईरान की हैं। एक 2023 में नरगिस मोहम्मदी और दूसरी 2003 में शिरीन एबादी, जो कि ईरान की महिलाएं, इनको मिला था। तो अब तक ईरान से दो महिलाओं को जो है शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से नवाजा जा चुका। अब बात करते हैं ASIAN GAMES के बारे में। तो 19वें ASIAN GAMES 2023 में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो भारत को टोटल गोल्ड मेडल 28 गोल्ड मेडल प्राप्त हुए हैं, 28 स्वर्ण पदक। तो 19वें एशियाई खेल 2023 भारतीय दल ने कुल 107 पदक जीते हैं, जिसमें से 28 जो है गोल्ड है, 38 जो है सिल्वर है और 41 जो है वो कांस्य पदक है, ब्रॉन्ज शामिल है। चीन जो है वो दो सौ एक, 201 मेडल के साथ टॉप पे है। इसके साथ जापान जो है वो दूसरे स्थान पे है, दक्षिण कोरिया तीसरे स्थान पे है। भारत कुल 107 पदकों के साथ भारत को जो रैंक हासिल हुई है वो चौथी रैंक हासिल हुई है। तो भारत ने 23 सितंबर से 8 अक्टूबर तक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के हांगझाऊ, इस शहर का भी नाम याद रखिएगा, चाइना के हांगझाऊ में ASIAN GAMES 2023 में हिस्सा लिया था और प्रत्येक 4 साल पर होने वाला यह टूर्नामेंट साल 2022 में होना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण एक साल के लिए स्थगित कर दिया गया और यह जो है कब हुआ? 2023 में, 2023 में। और कब से कब चला है? 23 सितंबर से लेकर 8 अक्टूबर तक यह एशियन गेम चला है, जिसमें भारत को टोटल एक सौ, टोटल 107 मेडल प्राप्त हुए, जिसमें से 28 जो है वो गोल्ड मेडल हैं।
थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं इसके बारे में। बीसवें एशियाई खेल की अगर बात कर लिया जाए लगे हाथ, तो जो बीसवें बीसवें जो एशियाई खेल है वह 19 सितंबर से 4 अक्टूबर 2026 2026 तक जापान के आइची नगोया में आयोजित किया जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बीसवां एशियाई खेल कहाँ होगा, तो 19 सितंबर से 4 अक्टूबर तक 2026 में जापान के आइची नगोया में आयोजित होगा। और ऐसा जैसा कि हम जानते हैं कि एशियाई गेम जो है हर साल चार साल में होते हैं। अब इस साल वाला जो वो 2022 में होना था, तो 2022 में चार जोड़ेंगे तो 2026। तो अगला जो बीसवां एशियाई खेल होगा वो 19 सितंबर से 4 अक्टूबर 2026 में जापान के आइची नगोया में आयोजित किया जाएगा। इससे पहले का जो एशियाई खेल है जो कि अठारहवां था, तो अठारहवें एशियाई खेल का आयोजन 18 अगस्त से 2 सितंबर 2018 के मध्य इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग शहरों में किया गया था। अब उन्नीसवें ASIAN GAMES 2023 में भारत के परफॉर्मेंस के बारे में हम लोग थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। तो भारत ने निशानेबाजी निशानेबाजी में सात स्वर्ण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो निशानेबाजी में सात स्वर्ण के साथ 22 पदक अपने नाम के हैं। तो निशानेबाजी में जो टोटल पदक प्राप्त हुए हैं वो 22 हैं, जिसमें से सात जो है वो गोल्ड मेडल हैं। ठीक है, भारत ने एथलेटिक्स में छह स्वर्ण, एथलेटिक्स में जो है वो छह स्वर्ण पदक और 14 रजत और 9 कांस्य के साथ 29 पदक जीते हैं। तो टोटल सबसे अधिक जो एथलेटिक्स में पदक प्राप्त हुए हैं उनकी संख्या है 29 और इसमें जो गोल्ड मेडल की संख्या है वो है छह, छह गोल्ड मेडल प्राप्त हुए हैं। भाला फेंक फेंक और तीरंदाजी कंपाउंड टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए पांच स्वर्ण पदक जीते हैं। ठीक है, इसमें जो फाइव गोल्ड मेडल प्राप्त हुए हैं। क्रिकेट और कबड्डी टीमों ने भी दो दो स्वर्ण पदक अपने नाम किए हैं। पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक ने पेरिस 2024 ओलंपिक में अपना स्थान सुरक्षित किया है। भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी सात्विक साईराज, रंकी रेड्डी, चिराग शेट्टी ने ASIAN GAMES 2023 में पुरुष युगल में फाइनल मैच जीत दर्ज करके भारत के लिए एशियाई खेल में पहला बैडमिंटन स्वर्ण पदक हासिल किया है। भारत ने टेनिस और घुड़सवारी में एक एक स्वर्ण पदक जीते और नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक प्राप्त किया। स्क्वैश में दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल सिंह सिंधु संधू ने एशियाई खेलों के इतिहास में पहली बार मिक्स्ड डबल्स स्वर्ण पदक प्राप्त किया। मुक्केबाजी में लवलीना बोरगोहाई, निकहत जरीन, प्रीति पवार और परवीन हुड्डा ने ओलंपिक कोटा हासिल किया। इसी के साथ यह हमारा वीडियो जो है वो कंप्लीट होता है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel the Prayagraj institute को ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो की पीडीएफ को प्राप्त कीजिए। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।